फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया, मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर, अब उनके मावाप बहुत परिशान है कि ये चश्मा कैसे उतरे, मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों, तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो, सवेरे सोकर उठो और मुँका थूक आँख में लगाओ, काजल की तरह से, तो बच्चों ने चालू कर दिया, बच्चे बहुत भोले होते हैं, सीधे होते हैं, कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते हैं, अब आपको हिरानी होगी कि चश्मे उतर गए, सिर्फ ये लार लगाने आप भी करके देख लीजें, जिनको भी चश्मे हैं, बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे, आपको थोड़ा देर में उतरेंगे, लेकिन उतर जाएंगे, उम्र ज़्यादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा, कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जा अक्सर उसमें आखें लाल हो जाती है आखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतराया हो आखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुरवेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आये तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गए 24 गंटे में ठीक होते हैं conjunctivitis अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ उसकी आँखे टेड़ी हैं वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब हैं और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिलकुल बीच में सेट हो रहे तम मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वेग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि ये लार में क्या है एक्च्वली इसका एक्टिव इंग्रेडियन्ट क्या है तो उन्होंने का भाईया जितने एक्टिव इंग्रेडियन्ट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बड़ा है मिट्टी में 18 एक्टिव इंग्रेडियंट्स है लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो-चार बाते बता दू क्या क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है न उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है छे-ाठ महिने में धगगा धबा बिलकुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या डिमाका हो गया एकजीमा हो गया मानलो खराब बीमारी की बात करूँ एकजीमा हो गया एक्जीमा पे रोज सुबह की लार लगाईए मालिश करते रहिए छे-ाट महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लार से बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज है बागबट जी ने जितने भी इलाज बताये है सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें बहुत अच्छे रिजल्ट है आप भी करिए, रिजल्ट आपको भी मिलेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया, आप दूसरों का भी कम कराईए